मेरे प्यारे व्यूअर्स लोगों, मेरे को बहुत दिन इंतज़ार करना पड़ा एक चीज़ को आप लोगों को दिखाने के लिए। ये जो एक पौधा, जिस पौधा को मैं उखाड़ के इसका जो रूट सिस्टम आप लोगों को दिखाया था, शायद आप लोगों को ये याद होगा। ये देखिए, वही वो पौधा जिसको मैंने उखाड़ के इसका जो रूट सिस्टम आप लोगों को दिखाया था, उसी टाइम ने, उसी टाइम में मैं आप लोगों को ये बताया था कि ये धान का पौधा का जो रूट सिस्टम है वो फाइबरस रूट सिस्टम या रेशेदार रूट सिस्टम, Hindi में रेशेदार, इंग्लिश में फाइबरस। तो ये रेशेदार रूट प्रणाली हो या फाइबरस रूट प्रणाली हो, ये देखिए अभी इसमें से वही जो पौधा मैंने ये उखाड़ के आप लोगों को ये जो दिखाया था, इसमें से अभी ये बीज निकल के आया है। ये देखिए, ये एक जो ये सिंगल टिलर है, ये सिंगल पौधा है, इसमें से बीज निकल के आया है। और बाकी बाकी सबका ये एक है, ये देखिए इसमें ये भी है निकल के आया है। बाकी सब तैयारी में है, ये आजकल या परसों पूरा ये निकल के आया आएगा। और बगल में जो है इसमें से भी ये मतलब सभी में से ये बीज निकल के आया है, क्योंकि यही जो टाइम है, प्रॉपर ये टाइम है, इसका पॉलिनेशन हो, इसका ब्रीडिंग टाइम हो, ये प्रॉपर टाइम है। इसलिए अभी तो ये जितना है सभी में से ये मतलब जो सक्षम है सभी में से बीज निकल के आएगा। तो मैंने कुछ दिन इंतज़ार करना, मेरे को कुछ दिन इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि ये जो पौधा मैं हाथ लगा के आप लोगों को दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ, नीचे में देखिए वो हबड़ों का, हबड़ों का भी है बहुत ढेर सारे। ये ये जो हबड़ों का जो किसान को वो मदद पहुंचाता है, ढेर सारे है इसमें, मतलब ये थोड़ा मतलब ये उर्वर मिट्टी है।
तो ये जो देखिए आप कैमरे में, ये जो सिंगल जो पौधा, यही मैंने जो रूट निकाल के दिखाया था, वो बगल में डिमार्केशन के लिए हम लोग ने ये जो खंबा है, खंबा गाड़ के रखा था। ये खंबा का बगल में ही है, देखिए ये ये खंबा देखिए मैंने पकड़ के रखा है। तो ये खंबा और साथ में ये जो पौधा, ये ये हुआ हम लोग का एक्सपेरिमेंटल जो ये धान का जो ये कृषि प्रणाली था एक्सपेरिमेंटल स्टूडेंट लोगों को दिखाने के लिए। तो वही मोस्ट वेटेज जो मेरा एक चीज था आप लोगों को दिखाने के लिए, वही अभी देखिए ये जो बीज निकल के आया है। इसीलिए आप लोगों को मैंने आज ये वीडियो बना के दिखाने का ये कोशिश कर रहा हूँ। तो अभी मतलब ये कैमरे में देखिए जितना दूर हो के हो, जितना दूर हो सके तो देखिए सभी में से आप देखिए ये जो इसका जो बीज है, बीज निकल के आया है। तो ये बायां तरफ मेरा, मेरे बायां तरफ हुआ, ये मेरे हो गया दायां, दायां तरफ, दाहिना तरफ। तो ये देखिए सभी में से अभी ये बीज निकल के आया है, क्योंकि यही धान खेत का प्रॉपर ब्रीडिंग टाइम है। तो मैं आप लोगों को और एक बार ये दिखा दो कि ये जो सिंगल जो ये और ये जो पौधा, इसको मैंने उखाड़ के इसका रूट सिस्टम आप लोगों को दिखाया था, शायद आप लोगों का यह याद भी होगा। तो वही जो पौधा देखिए मैंने उखाड़ के फिर से इसको मिट्टी में गाड़ दिया था। तो इसका कोई मतलब हानि तो पहुंचा नहीं, नहीं था। इसलिए देखिए अभी वो जो टाइम इसका जो एक चक्र होता है वो चक्र पूरा कर लिया, इसलिए अभी इसमें से वो जो बीज है, बीज निकल के आया है। देखिए ये जो, ये जो खंबा है, खंबा के बगल में यही जो पौधा मैंने <clears throat> डिमार्केशन के लिए खंबा गाड़ के रखा था, इसका बगल में यही पौधा देखिए इसमें से अभी वो बीज निकल के आया है। तो आहिस्ता आहिस्ता क्या होगा, ये जो इसमें फूल आएगा, अभी तुरंत फूल आएगा। तो फूल आने का बाद में इसका जो पोलिनेशन प्रक्रिया है वो पूरा होगा। पूरा होने के बाद में इसमें वो जो इसका खोल है, अभी ये खोल में ये जो लिक्विड सा जो पदार्थ है वो लिक्विड से भर जाएगा। बाद में वही लिक्विड जाके चावल होगा। तो बाद में एक टाइम आएगा हार्वेस्टिंग का, जब ये पूरा ये मैच्योर्ड हो जाएगा, पक जाएगा, तभी ये खेत को हम लोगों ने हार्वेस्टिंग कर लेंगे। तो यही वो सिंगल पौधा आप देखिए, मैंने बार बार इसको आपको आप लोगों को दिखा रहा हूँ। यही वो जो पौधा जिसको मैंने उखाड़ के आप लोगों को ये ये वाली इसको उखाड़ के आप लोगों को इसका रूट सिस्टम दिखाया था। इसका जो रूट सिस्टम है फाइबरस रूट सिस्टम, वो हिंदी में रेशेदार रूट प्रणाली कहता है। ये जो रूट है, ये मिट्टी का बहुत नीचे नहीं जा सकता है, ये ऊपर में ही रहता है। इसीलिए ये धान का खेत में क्या होता है, पानी का ज़रूरत होता है और मिट्टी भी नरम होना चाहिए। तो वही सब हम लोगों ने किया था, लेकिन अभी जो है, अभी ये पानी का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका जो चक्र चक्र पूरा कर लिया, अभी खाली इसमें से वो बीज ही निकालना है, क्योंकि अभी पानी होने से पानी का कोई ज़रूरत भी नहीं है। इसलिए अभी ये तो इतना मतलब गाढ़ा कृषि भूमि तो नहीं है। ये तो हम लोग का ये जो स्कूल में आने जाने का जो एक रास्ता बनाना था, वो रास्ते के लिए हम लोगों ने यहाँ में से माटी काट के वह रास्ता में दे दिया, तो ये नाला, ये दोनों साइड में नाले बन गया, तो नाले में पानी भर गया था। इसलिए हम लोग ने सोचा यहाँ अगर ये धान का ये खेत लगा दो तो इसमें कम से कम और कुछ नहीं तो स्टूडेंट लोगों को एक तो नॉलेज होगा, और जो लोग शहरी एरिया में रहता है उन लोगों के उन लोगों के जानकारी के लिए मैंने ये लगातार वीडियो बना के आया हूँ। तो ये मतलब हम लोग का एक ही इरादा था कि ये जब ये जब मैच्योर होगा, इसमें से ये बीज निकल के आया, तब ये जो धान खेत का जो सकड़ा है, सकड़ा को आप लोगों को भी दिखा सको और स्टूडेंट लोगों को भी। सो ये कंप्लीट एक हम लोग का ये मतलब एक्सपेरिमेंटल और ये शिक्षामूलक ये हम लोग का एक एक अप्रोच था। तो यही कह के मैंने ये वीडियो आप यहीं पर समाप्त करता हूँ।